Avatar Meher Baba की जय। आप सभी जानते हैं कि मेहर बाबा के पांच आध्यात्मिक गुरु थे, बाबा जान, नारायण महाराज, साईं बाबा, उपासनी महाराज और ताजुद्दीन बाबा। आज मैं आपके सामने ताज बाबा के अनुभव लेकर आई हूँ जो मेरे साथ हुए हैं, उनकी कृपा, उनका आशीर्वाद। साथ ही नागपुर में वाकई शरीफ में मैं एक दिन बाबा ताजुद्दीन औलिया नाम की मैंने एक किताब ली थी, उसमें मेहर बाबा और उनके प्रेमियों का जिक्र है, वो भी मैं आपको पढ़ के ज़रूर सुनाऊंगी। तो मैं आज आपके सामने दो अनुभव जो मेरे साथ ताज बाबा के हुए वो शेयर करना चाहती हूँ, आपके साथ साझा करना चाहती हूँ। तो सबसे पहली बात तो ये है कि 2007 में मैंने मेहर बाबा पे एक फ़िल्म बनाई थी, I am God. और जब फ़िल्म पूरी हुई और हम उसका पहला शो मुंबई में करना चाहते थे, तो मेरा मन था कि चूँकि मैंने पहली बार कुछ डायरेक्ट किया है तो किसी फ़िल्म डायरेक्टर को बुलाया जाए एज चीफ गेस्ट। तो काफ़ी नाम मैं सोच रही थी, लेकिन बार-बार अंदर से एक आवाज़ उभर के आ रही थी और वो कह रही थी, पंडित जसराज को बुलाइए, पंडित जसराज को बुलाइए। अब यहाँ मैं ये बताना चाहती हूँ कि तीन तरह की आवाज़ें हमारी होती हैं। एक तो हम मन में सोचते हैं, दूसरा जो हम बोलते हैं that small voice जो हमारी अंदर से बिल्कुल हमारे इंट्यूशन से आती है, और एक आवाज़ वो होती है जो मेहर बाबा की आती है। वो बहुत सीधी और बहुत ही पॉलिश्ड आवाज़ मेल वॉइस में आती है, और वही आवाज़ मुझसे बार-बार कह रही थी कि ताजुद्दीन बाबा, पंडित जसराज को बुलाओ। अब मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि पंडित जसराज का इस फिल्म से क्या ताल्लुक, वो तो संगीत के विशारद, मतलब बहुत ही महान संगीतकार हैं, और उनसे उन्हें इस फिल्म के लिए बुलाना थोड़ा अजीब हो रहा था। लेकिन चूंकि ये आवाज़ बार-बार आ रही थी तो मैंने अपनी एक सहेली को फ़ोन किया, वो उनकी शिष्या थी, और उनके साथ मैं पंडित जसराज से मिलने गई और मैंने मैंने उनको मेहर बाबा की फ़िल्म के बारे में बतलाया। वो सुनते रहे काफ़ी देर तक। फिर उन्होंने मेरी तरफ देख के वैसी ही मुस्कुराहट दी कि मुझे क्यों आप इस कार्यक्रम के लिए बुला रही हैं, और मैं भी मुस्कुरा दी। तो उन्होंने कहा कि नहीं, आ, देखते हैं, यदि समय हुआ तो मैं ज़रूर आ जाऊंगा, और ऊपर वाले ने बुलाया तो मैं, ईश्वर ने बुलाया तो अवश्य आ जाऊंगा। ऐसे कह के हमारी बात समाप्त हो गई। चाय पी के मैं आ गई बाहर। जैसे ही मैं बाहर आई तो लेफ़्ट साइड पे उनका एक मंदिर, छोटा सा मंदिर घर का में बना हुआ था, तो मैंने हाथ जोड़ दिए वहाँ पे। और जब हाथ जोड़ रही थी तो मैंने एक कोने में देखा, वहाँ ताज बाबा का फ़ोटो रखा हुआ था। तो मैं समझ गई कि ये इनके घर आने का और इनसे मिलने का इशारा मुझे क्यों हुआ है। तो मैं तुरंत उनके पास वापस गई। मैंने कहा आपके मंदिर में ताज बाबा का फ़ोटो रखा है, तो ताज बाबा तो हमारे मेहर बाबा के आध्यात्मिक गुरु थे, तो यही कारण है शायद कि मैं आज आपके पास में आई हूँ। तो उन्होंने कहा अच्छा ताज बाबा ताज बाबा तो आज हम जो कुछ भी हैं वो ताज बाबा की वजह से ही है। फिर पंडित जसराज जी ने मुझे बताया कि उनके माता पिता पंडित जसराज जी के माता पिता ताज बाबा के सामने भजन गाया करते थे। और उन्होंने कहा कि उन भजन की ही कृपा है कि आज मैं इस स्थान पर बैठा हुआ हूँ। बहरहाल वो हमारे कार्यक्रम में आए और न सिर्फ पंडित जसराज आए बल्कि उनकी धर्मपत्नी भी आई, उनके शिष्य आए और पूरा कार्यक्रम जो हमने मेहर बाबा की पहली फिल्म दिखाई, ऐसा लग रहा था कि वो सिर्फ पंडित जसराज के लिए ही पूरा कार्यक्रम हुआ। हालांकि बहुत सुंदर कार्यक्रम था। साइरस खम्बाटा जो हमारे मुंबई के हैं, मुंबई सेंटर से हैं, वो वो भी आए थे। उसमें उन्होंने पढ़ा था, स्पीच बाबा पे दी थी। और बिंदु त्रिवेदी जी जिन्होंने हमें मिलवाया था पंडित जसराज जी से, उन्होंने गायन किया था और भी कुछ और गायिकाएं भी थी साथ में, और फिर हमने फिल्म दिखाई थी। लेकिन मेरे साथ ऐसा हुआ था कि मेरा मोबाइल एक सप्ताह पहले गुम गया था, तो <laughs> जिन लोगों को मैं सचमुच कार्यक्रम में बुलाना चाहती थी उनमें से कोई नहीं आया। लेकिन हाँ, ये ताज बाबा के जो अन्य भक्त थे वो उस कार्यक्रम में ज़रूर पहुँचे। तो ये एक बहुत सुंदर सी संस्मरण, एक बहुत सुंदर सा आशीर्वाद मुझे ताज बाबा का मिला था उस फिल्म में। तो ये एक मैं आपके सामने रखना चाहती थी। और इसके अलावा हमारा एक कोर्ट केस चल रहा है कॉपीराइट पे, और वो काफ़ी समय से चल रहा है। हम उसको लेके काफ़ी परेशान भी हैं। मेरे पिता श्री शरद जोशी, उन्होंने ये जो है ज़िंदगी नाम की सीरियल लिखी थी और उसके लेखन में, मतलब रिटर्न बाय शरद जोशी पहले एपिसोड में ही आता है। उसके बावजूद भी प्रोड्यूसर चूँकि अपना लेखक को कोई <laughs> जिस तरह से हिंदुस्तान में होता है, तो वो एक कोर्ट केस हमारा चल रहा है जिसको लेके हम बड़े परेशान हैं। तो एक बार मुझे दिसंबर में फ़ोन आया, दिसंबर में मुझे फ़ोन आया कि मार्च में हम लोग होली पे एक कार्यक्रम नागपुर के पास कहीं करना चाहते हैं और आपके लिए हम, आप आइए कवि सम्मेलन में और आपका एयर टिकट वगैरह हम सब भिजवा रहे हैं। तो तीन महीना पहले सारी सब बात तय हो गई। तो उन्होंने कहा कि आप आइए, फिर एक कवि जो हैं वो कहीं और से ट्रेन से बारह बजे आएंगे, एक दिल्ली से फ़्लाइट से आएंगे एक बजे, और एक बजे फिर आप लोग गाड़ी लेके नागपुर से निकल जाइएगा सीधे। तो आपका हम कितने बजे का फ़्लाइट का टिकट करवाएं? तो मैंने कहा मेरा सुबह सुबह का आप करवा दीजिए, मैं सुबह सात बजे जैसे नागपुर पहुंच जाऊं। तो मैं पहली बार जा रही थी नागपुर, तो मैंने कहा कि मैं वहाँ चली जाऊंगी, वाकी शरीफ उनकी समाधि पे चली जाऊंगी ता, ताज बाबा की, और फिर उसके बाद इन लोगों के साथ कार्यक्रम के लिए निकल चलूँगी एक बजे जब ये लोग आ जाएंगे। तो तो हमारी सारी बातें हो गई, सारी बातें तय हो गई। मार्च आया जब होली से एक दिन पहले, हमारी कोर्ट की डेट निकली। हम पूरा दिन मुंबई हाई कोर्ट में बैठे रहे, दिन भर बैठे रहे, हमारा कुछ नहीं हुआ। आ, हमारा नाम नहीं आया, उस दिन तारीख नहीं निकली। तो तारीख निकली थी मतलब हमारा ऑर्डर वो नंबर नहीं आया। तो शाम को लौट के अपनी तैयारी वगैरह की सारी, सुबह की फ़्लाइट पकड़ के नागपुर पहुँचे। और जो उनका मेन जो सबसे बड़ा ताज बाबा का एक मेन मार्केट में है, उनकी पूरी समाधि है और जहाँ पे उनके वाकई सारे लोग तिजारत के लिए जाते हैं। तो वहाँ मैं भी गई, बहुत अच्छा लगा। आर पूजा करती रही मैं अपनी तरफ से। मैं मेहर बाबा की जहाँ भी जाती हूँ प्रेयर्स करती हूँ, आरती करती हूँ, बैठी रही वहाँ पे काफ़ी घंटों तक। और उठ के जब मैं आने लगी, जब समय हो गया जाने का, तो एक व्यक्ति मेरे पास आए, उन्होंने कहा कि आप ताज बाबा के हाई कोर्ट गई हैं क्या? तो मैं उनकी शक्ल देखने लगी। मैंने कहा हाई कोर्ट ताज बाबा का? तो उन्होंने कहा हाँ, ताज बाबा का हाई कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट भी है, तो अगर आपको कोई ऐसी दिक्कत हो तो आप वहाँ जा सकती हैं। मैंने कहा अब आपने मुझे बता दिया है तो बहुत शुक्रिया, लेकिन अभी हम लोग जा रहे हैं अपने कार्यक्रम के लिए, नागपुर से थोड़ी दूर छिंदवाड़ा शायद कोई जगह थी या कहीं और जाना था, तो हमें वहाँ जाना है और फ़िलहाल तो जाना मुमकिन नहीं है, पर अगली बार जब भी मैं नागपुर आऊँगी तो मैं ज़रूर। तो उनका छोटे नागपुर में वो जगह है। तो मैंने कभी सुना नहीं था कि साईं बाबा के यहाँ या मेहर बाबा के यहाँ की हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जैसी भी कोई <laughs> बात होती है कि आप जाके अपनी अर्ज़ी वहाँ लगा सकते हैं। तो बहरहाल फिर जो एक हमको एक कवि को स्टेशन से लेना था, उनको लिया हमने बारह बजे, और एक बजे की फ़्लाइट से जो दिल्ली से आने वाले थे कवि, उनकी फ़्लाइट कैंसिल हो गई या डिले हो गई उनकी फ़्लाइट। हाँ, वो शाम को आ गए थे, तो उनकी फ़्लाइट डिले हो गई, तो हम लोग फिर निकल पड़े एक घंटा पहले। और जो मेरा किस्सा हुआ था, जो मेरी बात हुई थी, वो मैं फ़ोन पे अपनी किसी परिचित को, मेहर बाबा परिचित को ही सुना रही थी कि देखिए ऐसा ऐसा हुआ और उन्होंने कोर्ट, हाई कोर्ट की बात की ताज बाबा की, और कल ही हम पूरा दिन परेशान रहे हाई हाई कोर्ट में, और आज देखिए कितना संयोग हो गया ये। तो जो ड्राइवर गाड़ी चला रहा था उसने कहा मैडम बस यहाँ से राइट लेंगे ना तो छोटा नागपुर है, ताज बाबा की, यहाँ पर आपको हाई कोर्ट मिल जाएगा। तो मैंने ऑर्गेनाइज़र से पूछा हमारे पास समय है? तो उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल दो घंटा है, हम तो जल्दी निकल रहे हैं। तो ऐसा एकदम से गाड़ी घूम के बिल्कुल हाई कोर्ट के सामने जाके खड़ी हो गई। तो कैसे तीन महीने पहले से ही ताज बाबा ने सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज करके रखी थी। उनके सामने जाके मैंने हाई कोर्ट में हाथ जोड़े बाबा के सामने और मैंने कहा आप सब जानते हैं और जो भी बेहतर है उसके लिए आप कीजिए, आप मतलब मैंने अपनी जो प्रार्थना थी वो उनके सामने की और फिर हम आगे की ओर बढ़ पड़े और वहाँ पे उन्होंने खूब हमको शॉल पहनाई और बहुत सत्कार किया वहाँ के लोगों ने। जब उनको पता चला कि हम मेहर बाबा के यहाँ से हैं तो बहुत प्रेम दिखाया वहाँ के लोगों ने और उसके बाद हम लोग अपने कार्यक्रम की ओर बढ़ गए। मेरे साथ जो कवि आए थे उन्होंने कहा था उसके बाद तो उन्हें इतने कार्यक्रम मिले हैं <laughs> और वो बहुत व्यस्त हो गए थे। और ये एक बहुत सुंदर एक सुखद घटना ताजुद्दीन बाबा के साथ हमारी और जो भेंट हुई थी वो भी थी, तो ये भी मैं आपके सामने रखना चाहती थी। तो इस तरह के कुछ कुछ छोटे मोटे और भी अनुभव हुए थे ताज बाबा के साथ। तो कहीं ना कहीं जो एक मैं पुस्तक जिसकी बात कर रही हूँ बाबा ताजुद्दीन औलिया, उसमें भी जिक्र किया है कि बाबा ताजुद्दीन और साईं बाबा दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए थे। कुछ अपने शिष्य यहाँ भेजते थे, ताजुद्दीन बाबा कहते थे कि नहीं ये तुम्हारा काम यहाँ नहीं होगा, तुम्हारा काम साईं बाबा करेंगे। तो इस तरह से इन लोगों के जो आपस में आध्यात्मिक जान पहचान थी और एक दूसरे से बात कर लेते थे और एक दूसरे के साथ कार्य करते थे, ये कार्य प्रणाली अपने आप में बड़ी अनोखी थी। तो अब मैं किताब जो है बाबा ताजुद्दीन औलिया, उसमें मेहर बाबा का जिक्र है। ये मैं किताब लाई थी वाकी शरीफ से, तो वो मैं आप लोगों को पढ़ के सुनाऊंगी। शायद आप लोगों ने ये उनकी ओर से, मतलब ताजुद्दीन बाबा के शिष्यों की ओर से मेहर बाबा के बारे में वो क्या कहते हैं शायद ना सुना हो, तो वो मैं आज आपको पढ़ के सुनाऊंगी। बाबा ताजुद्दीन औलिया, पेज नंबर इक्यासी। श्री मेहर बाबा और बाबा ताजुद्दीन। आजकल समूचे संसार में मेहर बाबा के नाम का डंका बज रहा है। यूरोप और अमेरिका जैसे देशों में भारतीय अध्यात्म के प्रचार करने का कार्य वे कर रहे हैं। जो ज्योति 19वीं सदी के आखिर में प्रातस्मरणीय स्वामी विवेकानंद जी ने अमेरिका में प्रज्वलित की थी, उसी ज्योति से और ज्योतियां प्रज्वलित करने का महान कार्य मेहर बाबा कर रहे हैं। सन 1913-14 के दौरान श्री मेहर बाबा जब पूना के महान संत बाबा जान से रूहानियत का सबक लेकर इस रास्ते की ओर आगे बढ़ रहे थे, तब बाबा जान के हुक्म से ही आप वाकी के जंगलों में कई दिनों तक हुजूर बाबा ताजुद्दीन बाबा के पास रहे। हुजूर के साथ रूहानियत पर आपकी जो बातें हुईं उसके बारे में काफ़ी खोज करने पर हमें पता लगता है कि एक बार ताजुद्दीन बाबा ने फरमाया था, सुमुम बकमुन उमयुन फुहुम लारजेयुन। इसका अर्थ है, आँख, नाक, कान और मुँह अपना बंद कर, तब मिलेगी तुझे मालिक की खबर। हुजूर ने यह सबक कई शिष्यों को दिया है। हो सकता है कि मेहर बाबा के इस चालीस साल के प्रदीर्घ मौन के पीछे हुजूर का इशारा रहा हो। महाराज साहब के देहांत से एक साल पहले श्री मेहर बाबा नागपुर पधारे थे। तब आपने शकरदरा जाके महाराज बहादुर से भेंट की। भेंट होने पर जब महाराजा साहब ने हाथ जोड़ के आशीर्वाद के लिए कहा तो आपने स्लेट पर अंग्रेजी में ये मजमून लिखा, You are blessed by Baba Tajuddin, what more could I do. इसके बाद आप बाबा ताजुद्दीन के चिल्ला शरीफ स्मृति मंदिर की ओर गए और चंद घड़ियाँ ध्यान धारण में व्यतीत की थीं। उस वक्त करीम बाबा को महाराजा साहब ने बतौर गाइड पर उनके साथ कर दिया था। स्मृति मंदिर के बाहर ही एक चबूतरे पर आप बैठ गए। करीम बाबा ने दिल ही दिल में ये प्रार्थना की कि ए संत, तुम मेरे लिए भी दुआ करो। जैसे ही ये ख्याल करीम बाबा के दिल में पैदा हुआ, त्यों ही मेहर बाबा ने आँख खोली और करीम बाबा के हृदय पर हाथ रखकर हुजूर बाबा साहब के फोटो की तरफ इशारा किया। मतलब ये कि जिस हृदय में बाबा ताजुद्दीन समाया हुआ है, उसके लिए मैं क्या करूं। अर्थात फतेह मोहम्मद शाह साहब जैसा इशारा किया था, ठीक उसी अंदाज में ये इशारा किया गया। इससे जाहिर है कि मेहर बाबा भी बाबा ताजुद्दीन औलिया का कितना अदब मानते थे। अवतार मेहर बाबा और हज़रत बाबा ताजुद्दीन औलिया के संबंध कैसे रहे, इसे उजागर करने की एक दूसरी घटना भी बड़ी अजीब व गरीब है। 1960 में वाकी के जंगलों में भटकने के बाद जब मैं नागपुर लौटा और हजूर की तर्ज तालीम यानी फ़िलॉसफी वाला हिस्सा मुकम्मल करने में मसरूफ़ था, तब एक दिन अवतार मेहर बाबा के दो शिष्य डॉक्टर चत्र Chakradhar Dharanidharan Deshmukh MA, doctor Chakradhar Dharanidharan Deshmukh MA, PhD जो नागपुर महाविद्यालय में दर्शन शास्त्र के प्रोफेसर थे, और श्री बालकृष्ण नारायण सावजी जो नागपुर से साप्ताहिक चौभाटा नाम की मराठी रिसाला निकाला करते थे, दोनों रघोजी नगर कॉलोनी स्थित मेरे घर आए। मैंने उनका इस्तकबाल किया, उनसे दरियाफ्त की, आपके लिए मैं क्या कर सकता हूँ। श्री सावजी ने बड़ी ही नम्रता से कहा, हमें हमारे गुरु अवतार मेहर बाबा का हुक्म हुआ है कि आपके साथ वाकी की जियारत करके मेहराबाद आएँ। चूँकि हुजूर की खिदमत में आने वाले हर ज़ायरीन की खिदमत करना हमारा काम रहा है, तो मैं उन्हें लेके ताजबाद शरीफ पहुंचा, जहां उन्होंने करीम बाबा साहब से मिलवाया, जो उस वक्त हुजूर शफ़ी बाबा साहब के डेरे पर चाय पी रहे थे। उन्हें देखते ही हुजूर शफ़ी बाबा साहब उठकर खड़े हो गए और गले लगाते हुए फरमाया, यहाँ और वहाँ सब हुजूर की मेहर ही मेहर है। और फिर हुजूर करीम बाबा की ओर मुखातिब होके बोले, बाबा तीन तगाड़ू का को, आप भी वाकी हो आइए। चुनांचे हम चारों वाकी शरीफ की ओर रवाना हो गए। रास्ते में डॉक्टर देशमुख साहब ने हुजूर करीम साहब को बताया कि हम उस जगह पर ले चलिए जहाँ पर वो लड़का बैठता था। करीम बाबा साहब असमंजस में पड़ गए और मेरी तरफ मुखातिब होकर पूछा, वो कौन सी जगह है? बाबा पहाड़ी पर है जो रास्ते में लगती है। चुनांचे हम पाटन सावड़ी टाउन से वाकी की तरफ निकले थे तो पाटन सावड़ी और वाकी के बीच में एक छोटी सी पहाड़ी है जिसे आजकल काटकर पक्की सड़क बन गई है। उन दिनों पहाड़ी का चक्कर लगा के जाना होता था। बहरहाल हम उस पहाड़ी पर पहुंचे। मोटर से उतरकर मैं पैदल ही उस जगह तक गया जहां मैंने कई रातें गुजारी थी। वहां कुदरती तौर पर बेंच नुमा पत्थर की एक बैठक बनी हुई है। मैं अक्सर वहां हजूर के नाम से अगरबत्ती जलाकर ध्यान में बैठा करता था। तब मुझे पता नहीं था कि इस जगह में कौन सी कशिश थी। बहरहाल डॉक्टर देशमुख वहां पहुंचकर उन्होंने अगरबत्ती लगाई और हम चारों हाथ जोड़कर वहीं बैठे रहे। कुछ देर बाद डॉक्टर देशमुख मारे खुशी के उछल पड़े और उनके मुंह से अल्फाज निकले, माझा दत्त गुरु अवतार, होई माझा बाबा, होई मेहर बाबा साकार, ताजुद्दीन आपला कृपालु, माझा झाला साक्षात्कार। अर्थात मेरे गुरु मेहर बाबा दत्तात्रेय के अवतार हैं और उनके रूप में मुझे उनके दर्शन हुए हैं। बाबा ताजुद्दीन की अपार कृपा से ही मुझे यह साक्षात्कार हुआ है। फिर उसी मस्ती के आलम में दो घंटे कैसे निकल गए इस बात का पता ही नहीं चला। वाकी की जियारत करके हम नागपुर लौटे और वो दोनों मेहराबाद के लिए रवाना हो गए। इस वाक्य के बाद श्री सावजी हर गुरुवार को शकरपुरा शरीफ दर्शन के लिए आया करते थे। इस किताब में उपासनी महाराज का भी जिक्र है, इसमें बाबा जान का भी जिक्र है, इस किताब में साईं बाबा का भी जिक्र है। तो ये एक बड़ी ही महत्वपूर्ण किताब है जिसको कांत देसाई बेबस साहब ने लिखा है और ये सेक्रेटरी थे ताज प्रकाशन समिति ताजबाग नागपुर के। और इसी किताब में से ताज बाबा ताजुद्दीन औलिया में से ये मैं संस्मरण मेहर बाबा का आपको सुना रही हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद मुझे ये मौका देने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद ताजुद्दीन बाबा, बहुत बहुत धन्यवाद मेहर बाबा। अवतार मेहर बाबा की जय, अवतार मेहर बाबा की जय, अवतार मेहर बाबा की जय।